नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल LEARN AND GROW में। आज हम बात करेंगे Length Of Chain के बारे में कि किस तरह से एग्जैक्ट जो लेंथ है चेन की हम निकाल सकते हैं। तो इसके लिए हम एग्जांपल लेते हैं टू स्प्रोकेट्स का। एक हमने लार्जर स्प्रोकेट लिया, एक स्मॉलर स्प्रोकेट लिया। स्प्रोकेट हमारे क्या होते हैं, जिनके ऊपर टीथ होते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर एक उसका एग्जाम्पल बना लेते हैं इस तरह का। तो इसके ऊपर जो है इस तरह से टीथ होते हैं, जैसे आपने साइकिल की जो चेन है इन स्प्रोकेट के ऊपर मूव करती देखी होगी, या मोटरसाइकिल के जो बैक व्हील होता है उसके ऊपर स्प्रोकेट लगा होता है, वहां पर इस तरह के स्प्रोकेट देखे होंगे जिनके ऊपर टीथ होते हैं। तो दो स्प्रोकेट हमने ले लिए, एक लार्जर स्प्रोकेट और एक स्मॉलर स्प्रोकेट हमने ले लिया और दोनों को हमने एक चेन से कनेक्ट कर दिया। अब देखिए, अगर हम ओपन ड्राइव सिस्टम के लिए Length Of Chain निकालें तो उसके लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है pi R one plus R two plus two X plus R one minus R two का स्क्वायर डिवाइड बाई एक्स। यहाँ पर आर वन क्या है, आर वन है हमारी ये जो रेडियस है, यानी कि जो लार्जर स्प्रोकेट है इसकी रेडियस, और are to क्या है, जो स्मॉलर स्प्रोकेट है इसकी रेडियस, ये are to हो गया। एक्स क्या है, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस। और यहाँ पर देखिए, अगर हम इस फॉर्मूले से Length Of Chain निकालते हैं तो वो थोड़ा सा जो रिजल्ट है वो ग्रेटर आपको मिलेगा, वो ज्यादा मिलेगा। वो क्यों मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर हम अगर बात करें तो सर्कल की बात कर रहे हैं, सर्कुलर टाइप की स्प्रोकेट की, लेकिन स्प्रोकेट जो है हमारा सर्कुलर टाइप तो नहीं होता, इसके ऊपर टीथ होते हैं। तो यानी कि इन पॉइंट्स को अगर हम मिलाएं तो हमें पॉलीगन टाइप ये मिलता है, ना कि सर्कुलर टाइप मिलता है। इसी तरह से स्मॉलर स्प्रोकेट को देखें तो यहाँ पर भी हमें पॉलीगन टाइप ये इसकी शेप मिलती है, ना कि सर्कुलर शेप में। तो सर्कुलर शेप में इसको ज्यादा लेंथ कवर करनी पड़ेगी चेन को, यानी कि जो रिजल्ट आएगा Length Of Chain का इस फॉर्मूले से वो ज्यादा बड़ा आएगा अगर हम इससे कंपैरिजन करें, यानी कि एग्जैक्ट अगर लेंथ से कंपैरिजन करें। तो हम आज एग्जैक्ट लेंथ ही निकालने की कोशिश करेंगे, उसके लिए फॉर्मूला निकालेंगे कि किस तरह से एग्जैक्ट लेंथ जो है हम निकाल सकते हैं किसी भी चेन की स्प्रोकेट्स के ऊपर। तो यहाँ पर हम मान लेते हैं कि ये सेंटर्स हैं इनके, और इनका जो सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस है वो x है, जो कि हमने यहाँ पर लिखा है। आर वन रेडियस हो गई लार्जर स्प्रोकेट और स्मॉलर स्प्रोकेट की are to, और ये x इनके बीच का डिस्टेंस हो गया। अब देखिए यहाँ पर अगर हम कुछ टर्म्स लें, अब हमें टीथ की बात करनी है, ना कि इसकी सर्कुलर या कहें कि सरकमफ्रेंस की बात करनी है। तो यहाँ पर टी वन हम ले लेते हैं कि जो नंबर ऑफ टीथ हैं, तो टी वन हम ले लेते हैं कि number of teeth on larger sprocket, और टी टू जो है number of teeth on smaller sprocket, इसके ऊपर टी टू टीथ हैं हमारे। पी ले लेते हैं pitch of the chain. Pitch क्या है हमारी, जो कि ये जो होती हैं इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होता है ये पिच होती है। जैसे कि मान लीजिए एक चेन है आपके पास और उसमें हिंज सेंटर होते हैं, इस तरह से कितनी भी लंबी चेन आप ले सकते हैं, इन हिंज सेंटर तक का जो डिस्टेंस होता है ये पिच है चेन की। तो ये पी क्या है, पिच ऑफ द चेन.
D diameter of the pitch circle. अब ये पिच सर्कल क्या है? पिच सर्कल ये होता है जैसे ये जो पॉइंट है और ये हमने सर्कल लगाया इन पॉइंट से होता हुआ, तो ये पिच सर्कल होता है। और इसी सर्कल का जो डायमीटर होता है उसको पिच सर्कल डायमीटर बोलते हैं। तो डी जो है डायमीटर ऑफ पिच सर्कल होता है, ये पिछले लेक्चर्स में हम पढ़ चुके हैं। अब यहाँ पर जो डी है उसकी वैल्यू भी हमने निकाली थी, वो होती है पी कोसिकेंट 180 डिग्री बाई टी, ये भी हम पिछले लेक्चर्स में निकाल चुके हैं। तो ये तो हमने डायमीटर के लिए वैल्यू निकाली थी। तो हम यहाँ पर रेडियस के लिए अगर वैल्यू निकालें तो वो क्या हो जाएगी, P by two cosecant एक सौ अस्सी डिग्री बाई टी, यानी कि ये डायमीटर है तो रेडियस के लिए हो जाएगी पी बाई टू। इसी तरह से अगर आर वन की वैल्यू हम निकालें, यानी कि ये आर है, तो आर वन की वैल्यू अगर हम निकालें, यानी कि जो रेडियस है लार्जेस्ट स्प्रोकेट की वो हम निकालें तो पी बाई टू कोसिकेंट एक सौ अस्सी डिग्री बाई टी वन हो जाएगा, क्योंकि इसके ऊपर टी वन टीथ है। Are to की वैल्यू निकालें तो पी बाई टू कोसिकेंट एक सौ अस्सी डिग्री बाई टी टू हो जाएगा, तो are to की वैल्यू आ गई। अब उसके अलावा ये टर्म बची pi R one plus R two. हम ये क्यों निकाल रहे हैं, ताकि हम एग्जैक्ट लेंथ की वैल्यू निकाल सकें। तो यहाँ पर हमने आर वन की वैल्यू निकाल ली, are to की निकाल ली इस तरह से, और pi R one plus R two ये क्या चीज है, ये है हमारी, अगर हम देखें पाई क्या है कि ये हाफ सरकमफ्रेंस है, और R one plus R two क्या है, जो रेडियस है जो दोनों स्प्रोकेट्स के। तो यानी कि जो पिच सर्कल था हमारा, अगर हम इस पूरे पिच सर्कल की बात करें तो ये इसका हाफ है, यानी कि पाई है, टू पाई नहीं हमने लिया, यानी कि हाफ लिया, यानी कि pi R one plus R two, यानी कि दोनों की जो रेडियस है लार्जेस्ट स्प्रोकेट और स्मॉलेस्ट स्प्रोकेट, उनका सम दिया गया है। तो इसको आप कैसे लिख सकते हैं टीथ की फॉर्म में, तो ये pi R one plus R two की इसके बराबर हो जाएगा P by two T one plus T two, यानी कि टीथ की फॉर्म में T one plus T two हो गया और पी बाई टू हमारा हो गया, यानी कि पिच बाई टू, यानी कि पिच का आधा हम, यानी कि इसको हम जो है इस फॉर्म के अंदर लिख सकते हैं। तो ये अब देखिए आर वन are to और इसकी वैल्यू आ गई। अब हम ये सारी वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे और एक और वैल्यू हमें यहाँ पर पुट करनी है जो एक्स की वैल्यू है, इसको हम एम डॉट पी लिख सकते हैं। एम क्या है, मास जो है, जो भी आप पर मीटर लेंथ ले रहे हैं बेल्ट की जो चेन है उसकी, और पी क्या है, पिच, तो एक्स को एम पी लिख सकते हैं। ये भी आपने ध्यान रखना है कि मास और इनटू जो पिच है, जो पर जो मीटर लेंथ आपने ली है उसके अंदर। तो ये सारी टर्म आपको यहाँ पर इस फॉर्मूले में पुट कर देनी है, तभी आपको एग्जैक्ट फॉर्मूला मिलेगा। ये फॉर्मूला है और यहाँ पर जब आप सारी टर्म को पुट करेंगे तो आपके पास इस तरह से ये आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए हम P को जो है कॉमन ले लेते हैं, यहाँ से P को कॉमन निकाल लेते हैं। P को जब आप कॉमन निकालेंगे तो यहाँ पर ये क्या आ जाएगा, T one plus T two by two आ जाएगा। X की जगह आपने क्या पुट कर दिया, एम पी पुट कर दिया, यहाँ पर M रह गया, P हमारा बाहर आ गया है।
यहाँ पी बाई टू था, यहाँ पी बाई टू था। अगर आप इसको इस ब्रैकेट से बाहर निकालेंगे, यहाँ स्क्वायर है तो हमारे पास क्या आ जाएगा, पी स्क्वायर बाई फोर आ जाएगा। लेकिन नीचे x था तो x हमारा एम पी के बराबर था, x किसके बराबर था, एम पी के बराबर। तो यहाँ पर आप एम पी पुट करेंगे तो p से p कैंसिल आउट हो जाएगा, और ये जो सिंगल p है ये हमारा बाहर कॉमन हम पहले ही ले चुके हैं, यानी कि ये जो है, तो यहाँ पर इसीलिए सिर्फ क्या बचा, cosecant 180 degree by T one minus cosecant 180 degree by T two. तो p जो है एक तो यहाँ पर कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पर फोर एम बचेगा क्योंकि ये फोर एम है, p से p कैंसिल आउट, एक p हमने कॉमन ले लिया तो ये हमारे पास आ जाएगा। अब इस जो पूरा ये ब्रैकेट के अंदर है इसको अगर हम पूरे को k लिख लें, एक मल्टीप्लाइंग फैक्टर k से डिनोट कर दें, तो ये हमारा आंसर क्या आ जाएगा, जो लेंथ है वो p इंटू के के बराबर आ जाएगा। यानी कि ये फॉर्मूला हमारा बनता है अगर लेंथ ऑफ बेल्ट आप जो सॉरी जो चेन है वो निकालना चाहते हैं स्प्रोकेट्स के लिए। अब यहाँ पर जो k है, जो ये मल्टीप्लाइंग फैक्टर है, इसकी वैल्यू जो है ये इंटीजर की फॉर्म में आनी चाहिए, लेकिन अगर आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये कंप्लीट इंटीजर जो है लगभग नहीं आएगा। तो इसलिए हम क्या करते हैं कि राउंड ऑफ कर देते हैं, इस मल्टीप्लाइंग फैक्टर की जो भी वैल्यू आती है उसको राउंड ऑफ कर देते हैं, यानी कि पूरा एक इंटीजर नंबर ले लेते हैं, क्योंकि L जो है हमारा जो लेंथ है वो पिच जो है चेन की उसके इंटीजर नंबर के मल्टीप्लाई के बराबर है। जितने भी इंटीजर नंबर आएंगे, यानी कि इसको अगर के को कैलकुलेट करें तो एक होल नंबर आना चाहिए, कैलकुलेट करके एक पूरा नंबर इंटीजर हमारा बनना चाहिए। तो इसलिए इसको राउंड ऑफ कर देंगे, पूरा नंबर ले लेंगे। अगर वो जो है फ्रैक्शन में भी आता है तो पूरा इंटीजर आप उसको एक पूरा नंबर बना लेंगे और फिर जो है हम इसको कैलकुलेट करेंगे। तो इस तरह से ये ध्यान रखना है निकालते समय जब लेंथ ऑफ चेन निकालेंगे। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल LEARN AND GROW पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।